शुबो देई मेरा नम सेयदा मेरी ने तीसरी कक्षा में परती हूँ आज मैं बोलने वाली हूँ हमारा बोजन बोजन हर रोटी के लिए जरूरी है हमें संतुलित बोजन लेना चाहिए जिसमें परोटीन, विटामिन, फारिवर, काबो हाइडर, फैट्स यानि वासा देना चाहिए चलो विटामिन के बारे में सीखते हैं विटामिन A किसमें पाये जाते हैं? विटामिन A दूद, अंडा, पनीर, गाज़, टमाटर और हरी सब्यों में पाये जाते हैं इसकी कमी से रात का अंदाबन यानि नाइट टाइमलेस नाम का रोग होता है विटामिन B किसमें पाये जाते हैं? विटामिन B मीट, चिकन और दूद में पाये जाते हैं इसकी कमी से बेरी-बेरी नाम का रोग होता है विटामिन C खटे फल जे से लिम्बू, आम, ला, लिम्बू, आम, आम, संत्रा में पाये जाता है इसकी कमी से कवी नाम का रोग होता है जिससे मसूडों से कून निकलता है विटैमिन D, सूरच के किर्णों से विटैमिन D नीज़ता है और मचली अन्या दूद में पाये जाता है इसकी कमी से सुखंटी यानि रिकर्स नाम का रोग होता है विटैमिन E, किसमें पाये जाता है विटैमिन E दूद, बादम, सबस्यों का तेल और नट केला में पाये जाता है इसकी कमी से दिल का दोरा यानि हाट अटक नाम का रोग होता है धन्यबाद